हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है solution. आज हम एक LearningPlan लेकर आए हैं जो इंग्लिश विषय पर आधारित है और जिसका टॉपिक है I love grandma. यह यूनिट वन है। तो देखते हैं इस LearningPlan को। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि टीचर्स का नाम लिखा जाता है और क्लास लिखा जाता है, पीरियड और डेट लिख देते हैं, सब्जेक्ट लिख दिया जाता है, यूनिट और टॉपिक। इन सबको लिखने के बाद हम प्री अंडरस्टैंडिंग ऑफ टॉपिक लिखते हैं कि स्टूडेंट में और टीचर्स में प्री अंडरस्टैंडिंग क्या हो सकती है, पूर्व समझ क्या हो सकती है। तो बच्चे रिलेशनशिप को जानते हैं, संबंधों को जानते हैं। संबंध में जैसे दादा दादी, नाना नानी आदि को वो अच्छे से जानते हैं। उसी तरह से वे उनके साथ खेलना पसंद करते हैं। अगर सवाल करें टीचर्स का, तो अगर टीचर्स ने पहले कभी इस टॉपिक को पढ़ाया है तो यहाँ मेंशन करें कि हाँ इसे मैंने पढ़ाया है, अन्यथा I have not taught this chapter before, ऐसा लिखा जा सकता है। उसके बाद क्या है कि हम टॉपिक के बारे में अच्छे से इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कर लें, चैप्टर को अच्छे से पढ़ लें। उसके बाद जब अच्छे से समझ लेंगे तो हम ये भी समझा सकते हैं कि आखिर इस चैप्टर का मेन एम क्या है, बच्चों में उद्देश्य क्या होनी चाहिए जो वो ग्रहण कर सकें। तो इन इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कर लेंगे चैप्टर्स के बारे में और उसके बाद बच्चों को पढ़ा सकने की अपनी राय लिखेंगे। तो जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है कि मैं बच्चों को अच्छे से पढ़ा सकता हूँ, so I can teach children very well. इसके बाद हम मेन ऑब्जेक्टिव्स को लिखते हैं कि आखिर यह चैप्टर किस ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करता है या यह टॉपिक किस ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करता है। जैसे यह अब इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं understanding of relationship, love information in relationship, respecting the relationship and caring of all persons. तो इन तरह के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं जो यह चैप्टर फुलफिल करता है। इसके बाद है क्या यह टॉपिक किसी अन्य यूनिट या टॉपिक से जुड़ा हुआ है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि हिंदी के एक टॉपिक है नानी तेरी मोरनी, तो उस चैप्टर से ये जुड़ा हुआ है, उसमें भी संबंधों को दिखाया गया है और नानी के साथ बच्चों का एक अच्छा सा संबंध स्थापित किया गया है। तो इस तरह से यह मेन ऑब्जेक्टिव थे और जो किसी अन्य टॉपिक से भी जुड़े हुए थे। इसके बाद हम अपना प्लान बनाएंगे। प्लान जो बनाएंगे कि बच्चों को किस तरह से पढ़ाना है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। सबसे पहले हमको टॉपिक के बारे में और चैप्टर्स के बारे में एक थोड़ी सी नॉलेज ग्रहण करनी होगी। तो वो डिस्क्रिप्शन यहाँ पर लिखा जाता है। डिस्क्रिप्शन इस प्रकार हो सकता है जैसे कि यह टॉपिक जो है डेली लाइफ से जुड़ा हुआ है। This topic is connected to our daily life. This chapter explain about relationship. It develop the spirit of rituals respects, etc. It teaches how to live the live with aged person in children also. मतलब कि हम इनसे दो चार होते रहते हैं अपने दैनिक जीवन में, दादा दादी से, नाना नानी से, माता पिता आदि से, चाचा से जो संबंध है उनके बारे में हम जानते हैं और साथ ही हम उनकी इज़्ज़त करना जानते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करना जानते हैं। साथ ही हम क्या कर सकते हैं कि जो हमारे घर में दादा हैं, दादी हैं, जो बुज़ुर्ग हैं, उनकी हम सेवा भी करते हैं। तो इस तरह की चीज़ें हैं जो इस चैप्टर के द्वारा बच्चों में सिखाने की कोशिश की गई है। तो हम क्या-क्या इस्तेमाल कर सकते हैं मेथड जो बच्चों को इसके एम को पूरा कर सके। तो देखते हैं कि कौन-कौन से अच्छे मेथड्स हैं जो यूज़ किए जाएंगे। इसके अंदर हम इस्तेमाल कर सकते हैं bilingual method, group work method, individual work method. जहाँ तक कि बाइलिंगुअल मेथड का सवाल है तो हमें बच्चों को, ये जो बहुत ही छोटे स्तर के बच्चे होते हैं उन्हें दो भाषा में पढ़ाना ही सही होता है। फिर कुछ ग्रुप वर्क दिए जाएंगे, इंडिविजुअल वर्क दिए जाएंगे, जिससे बच्चे अच्छे से पढ़ सकें। इसके बाद हम अपने प्लान को लिखेंगे कि किस तरह से इन मेथड का यूज़ किया जाएगा कक्षा में। तो देखते हैं कि बाइलिंगुअल मेथड को हम कैसे यूज़ करेंगे। तो हम बच्चों में नॉलेज जो रिलेशनशिप की होगी उसका एक तरह से खाका तैयार करेंगे कि बच्चे में कितना नॉलेज है। उसके बाद उनके पेरेंट्स के बारे में, ग्रैंड पेरेंट्स के बारे में, उसके बाद उनके जो संबंध है इसके बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे। इन सब जानकारी के उपयोग से हम चैप्टर्स के कुछ हार्ड वर्ड्स, वर्ड्स लिख लेंगे, उनके मतलब समझाएंगे बच्चों को। उसके बाद जो है चैप्टर्स का एक ब्रीफ एनालिसिस करते हुए बच्चों को बताएंगे कि चैप्टर्स क्या बताना चाह रहा है, जिसमें उसके ग्रैंड मदर की बात कही गई है और ग्रैंड मदर के साथ बच्चे के साथ जो संबंध है, खेलना कूदना है और उसका आदर करना है, उसका नटखटपन है, वो सब दिखाया गया है। इसके बाद हम देख सकते हैं कि ग्रुप वर्क मेथड किस तरह से यूज़ करेंगे। इसके अंतर्गत हम क्या कर सकते हैं कि फैमिली ट्री बनवा सकते हैं, उनके जो चित्र हैं उनके द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं। तो ये चार्ट पर कुछ टास्क दिए जाएंगे जो अलग-अलग ग्रुप बनाए जाएंगे, उनको दिए जाएंगे और वे फिर कक्षा में उसका प्रदर्शन करवाया जाएगा। इंडिविजुअल वर्क में कुछ क्वेश्चन तैयार किए जाएंगे, जैसे अभ्यास के प्रश्न हैं और कुछ खुद के प्रश्न भी तैयार कर सकते हैं और उनको बच्चों को अलग-अलग दिया जाएगा। सभी बच्चे उसे बनाएंगे और इंडिविजुअल वर्क को पूरा करेंगे। आखिर में हम इवैल्यूएशन का काम करते हैं। तो देखते हैं कि किस प्रकार से बच्चों का इवैल्यूएशन किया जाएगा जिससे हम अपना भी आकलन कर पाएंगे। तो सबसे पहली बात कि लर्नर क्या लर्न कर चुके हैं ऑब्जेक्टिव जो दिए गए हैं इस टॉपिक में, तो अधिकतर बच्चे जो है इस टॉपिक को अच्छे से लर्न कर चुके हैं और उसके ऑब्जेक्टिव को समझ रहे हैं।
जब बच्चे टॉपिक के ऑब्जेक्टिव को समझ लेते हैं या फिर कहते हैं कि अपना नॉलेज डेवलप करते रहते हैं, तो हम ये समझ सकते हैं कि इस चैप्टर को दोबारा पढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। तो no, the topic did not need to be discussed again because learner learn the topic of the objective of the topic. इसके बाद हम क्या कर सकते हैं कि हम कुछ क्वेश्चन जो बच्चों द्वारा पूछे गए हैं उनको यहाँ मेंशन करेंगे। तो कितने बच्चों ने क्वेश्चन पूछे, तो मैक्सिमम बच्चे जो है वो पूछे, ऐसा हम क्लास में ख्याल रखेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे प्रश्न पूछें और स्वयं उनको हल करें तो ज़्यादा बेहतर हो, उनको ये अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। इसके बाद क्या है कि हम क्या-क्या रिसोर्सेज यूज़ किए हैं इस चैप्टर को पढ़ाने में। इसके लिए हम chalk, duster, black board, chart paper आदि जो है यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही हम ये भी देख सकते हैं कि क्या इस चैप्टर को पढ़ाने के लिए कोई अन्य चेंजेस जो भविष्य में किए जाने हैं तो उसे कर सकते हैं, जो दोबारा हम इसको पढ़ाएंगे तब। तो ऐसे कोई ज़रूरत इसमें नहीं है। इसके बाद है कि इस चैप्टर को पढ़ाने के लिए जब हम कक्षा में जाते हैं तो कुछ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, तो क्या उन प्रॉब्लम्स को अपने एक्सपर्ट या फिर अपने मेंटर से चर्चा करने की आवश्यकता है या नहीं है। तो इस चीज़ों को यहाँ लिखा जाता है। अगर आपको लगता है कि उस टॉपिक पर चर्चा करने की आवश्यकता है तो आप करें। इसके बाद एनी अदर कमेंट्स भी लिखते हैं। तो इसी के साथ हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो लाइक करें, शेयर करें और कोई दुविधा हो, कोई परेशानी हो तो प्लीज़ कमेंट करें। मैं आपके परेशानियों को दूर करने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।